देखो ये वाले दो सवाल परीक्षा में बिल्कुल आएंगे, इसलिए इसको अच्छे से समझ लो। और ये आपसे एमसीक्यूज में भी पूछे जा सकते हैं, चाहे बिहार बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, राजस्थान झारखंड बोर्ड, कोई भी बोर्ड हो, ये दो सवाल आ रहे हैं, ठीक है। तो ये आखिरी में भी दिए गए हैं, जिसमें से ये पांचवा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और आज तक मैंने जो आपको इम्पोर्टेंट बताया है वो परीक्षा में आता है, इसलिए आप पूरा भरोसा कर सकते हो। तो ये पांचवा सवाल कैसे करना है आओ देखते हैं, इसको अलग से लिख लेते हैं, ठीक है। तो मैंने अलग पेपर पर इस सवाल को लिख लिया। अब इसमें करना क्या है, सिंपल सी बात है, द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। अब द्विघात बहुपद ज्ञात करना है तो उसका ये फॉर्मूला यूज करना है और ये वाला सूत्र बिल्कुल याद कर लेना, अपने रजिस्टर में लिख लो। इसी सूत्र से ही तो सारे क्वेश्चन हमने हल किए हैं और ये सूत्र अगर आपको पता है तो ऐसे सवाल आप चुटकियों में कर पाओगे। देखो कैसे, सबसे पहले एक काम करो, जो दिया गया है उसमें जो पहली संख्या जो है ये अल्फा धन बीटा है और दूसरी संख्या अल्फा इंटू बीटा है, बस इतना ध्यान रखना। तो देखो कैसे लिखते हैं। पहली संख्या मैंने आपको क्या बताई है, अल्फा धन बीटा। अल्फा धन बीटा मतलब शून्यकों का योगफल, तो यहाँ पे लिखेंगे शून्यकों का योगफल और यहाँ पे अल्फा धन बीटा कर देना और ये पहली संख्या लिख लेना, ठीक है, इतना बन जाएगा। पहली संख्या शून्यकों का योगफल हमें दी गई, क्योंकि इसमें लिखा है क्वेश्चन में शून्यकों के योग गुणनफल क्रमशः, तो पहले योग दिया है फिर गुणनफल दिया है। तो नीचे लिखेंगे शून्यकों का गुणनफल और ये हो जाएगा अपना अल्फा इंटू बीटा और ये जो दूसरी संख्या है इसको लिख लेते हैं। कोई दिक्कत होगी क्या यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं हुई, ठीक है। अब अपना ये प्यारा सा सूत्र लगा देंगे जिससे आंसर आ जाएगा। देखो कैसे, यहाँ पे हेडिंग डालेंगे द्विघात बहुपद और उसका जो फॉर्मूला है वो तो याद ही कर लो। एक्स स्क्वायर माइनस लगता है बीच में, फिर लिखते हैं अल्फा धन बीटा एक्स और फिर प्लस लगता है और लिख लेते हैं अल्फा इंटू बीटा। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस लगा है तो माइनस लगा रहने देना और अल्फा धन बीटा जो है इसका मान है माइनस एक बटे चार, तो कोष्टक में अपना मान रखो माइनस एक बटे चार, कोष्टक कर दिया बंद और फिर कोष्टक के बाहर एक्स लिखा है ना तो एक्स लिखा रहने दो और अल्फा इंटू बीटा एक बटे चार है तो एक बटे चार यहाँ पे लिख लो। अब माइनस माइनस क्या कर देना प्लस, क्योंकि जो समान चिन्ह होते हैं वो प्लस बना देते हैं, ठीक है। और एक बटे चार एक्स आ जाएगा तो एक बटे चार कोष्टक में, कोष्टक तो हट गया, आप माइनस माइनस प्लस हो गया और एक्स आ गया तो इंटू एक्स प्लस एक बटे चार। अब मैं स्टेप बढ़ा के इसलिए बता रहा हूँ ताकि पूरा समझ में आए, यहाँ पे बराबर का चिन्ह भी लगा सकते हो। अब देखो क्या करना है, x का गुणा एक में कर देते हैं तो x एकम x ही हो जाएगा, ऊपर ऊपर का गुणा, तो x वर्ग धन x बटे चार धन एक बटे चार ऐसे लिख सकते हो। अब बटे में चार पसंद नहीं आ रहे हैं तो पूरे समीकरण में चार से गुणा कर दो, तो यहाँ भी चार से गुणा होगा, यहाँ भी चार से गुणा होगा, यहाँ भी चार से गुणा होगा। तो पहले चार का गुणा x में होगा तो हो जाएगा चार एक्स वर्ग। अब x बटे चार है, x बटे चार है और इसमें अगर अपन चार से गुणा करेंगे तो चार और चार कट जाएंगे तो क्या बचेगा, केवल x।
प्लस एक बटे चार है, एक बटे चार में अगर चार से गुणा होगा तो चार और चार कट जाएंगे तो क्या बचेगा, एक। और यही जो है हमारा द्विघात बहुपद होगा, अभीष्ट द्विघात बहुपद है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे इस तरीके से और आपको पूरे अंक मिलेंगे, सूत्र बस याद होगा तो सब हो जाएगा। तो ये पांचवा क्वेश्चन हमने कर लिया है, पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। तो देख लो, वीडियो को पॉज कर लो। और इसके अलावा अगर आप सारे वीडियोस देखना चाहते हैं ना टेंथ मैथ्स के, तो यूट्यूब पे सर्च करो free Online coaching, अपना चैनल है और आपको कोई डाउट नहीं होंगे, सारे वीडियोस मिल जाएंगे। और इम्पोर्टेंट टॉपिक ऑल सब्जेक्ट के लिए महत्वपूर्ण हेल्प वगैरह मैं उसी में दे रहा हूँ, ठीक है। तो जितना हो सकता है मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ, बाकी आपका काम है सपोर्ट करना मुझे। तो सपोर्ट आप कैसे करोगे, अपने क्लास में दोस्तों के साथ शेयर करोगे चैनल को, अगर आप तभी शेयर करना जब आपको पसंद हो, ठीक है। तो इसलिए शेयर करने के बाद अपने दोस्तों को भी बताना कि ये चैनल है, आप यहाँ से पढ़िए, तो वो भी पढ़ेंगे। तो यही मेरा, मेरी गुरु दक्षिणा आप मान सकते हैं। चलो ये वाला सवाल कर लिया है, अब छठवां सवाल करके देख लो पहले खुद से, वीडियो को पॉज करके पहले एक बार प्रैक्टिस कर लो। सूत्र यही लगा देना जो मैंने आपको बताया है, ये वाला सूत्र लगा के इसकी प्रैक्टिस कर लो। अगर नहीं बनता है तो फिर वीडियो आके रिज्यूम कर सकता। अब देखो मैं करके दिखाता हूँ आपको। इसको मैंने अलग से लिख लिया इस पन्ने पर। अब इसमें क्या करना है, पहली संख्या अल्फा धन बीटा है और दूसरी संख्या अल्फा इंटू बीटा है। तो यहाँ पे लिख लेना कि शून्यकों का योगफल अल्फा धन बीटा और शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा। फिर बस पहली संख्या और दूसरी संख्या सवाल से उठा के लिख दो। अब सूत्र लगा दो द्विघात बहुपद का। सूत्र क्या होता है, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta. बस x square minus alpha plus beta का मान कितना है चार, तो चार साथ में लिख दो, x plus alpha into beta कितना है एक, तो एक लिख दो। और यही जो तुम्हारा जो है डायरेक्ट आ जाएगा द्विघाती, तो लिख देना यही अभीष्ट द्विघात बहुपद है। तो ये सवाल भी उतना कठिन नहीं था, बाकी दोनों इम्पोर्टेंट हैं, ये जो मैंने बताया है इनको अच्छे से कर लेना। तो इस तरीके से ये जो प्रश्नावली 2.2 है इसका दूसरा प्रश्न भी समाप्त होता है और प्रश्नावली 2.2 भी समाप्त होती है। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे
और बहुपद का भाग देना सीखेंगे।
तब तक रिवीजन कर लेना, पढ़ाई करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.